अस्सलाम वालेकुम वेलकम आप सभी का इस नए वीडियो में। तो जैसे आप सभी को पता है कि आज 25 अगस्त है और आज से JKBOPEE Bsc Nursing BSc paramedical और बीएससी टेक्नोलॉजी कोर्सेज की जो काउंसलिंग हमारी है वो यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है और काउंसलिंग का लिंक भी जो है वो अभी कुछ टाइम पहले एक्टिवेट हो चुका है। इस वीडियो में मैं आपके साथ काउंसलिंग के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें डिस्कस करूँगा जो सभी कैंडिडेट्स को काउंसलिंग करने से पहले पता होना चाहिए। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना, लिंक उसकी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और उसके साथ साथ आप हमें इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को और देख लेते हैं यहाँ पे बोपी बीएससी नर्सिंग पैरामेडिकल और टेक्नोलॉजी कोर्सेज की काउंसलिंग के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले जो लिंक आपकी है वो यहाँ पे अभी कुछ टाइम पहले एक्टिवेट हो चुकी थी। पहले तो सुबह से जो है साइट अंडर मेंटेनेंस थी, देन अभी कुछ टाइम पहले लिंक एक्टिवेट हो चुकी है और आप लोग अपनी काउंसलिंग का फॉर्म सबमिट कर सकते हो। लेकिन आप सभी कैंडिडेट्स को मैं बताना चाहता हूँ कि अभी आप आज अपना काउंसलिंग का फॉर्म सबमिट नहीं करना, क्योंकि क्या होता है कि पहले एक दो दिनों में साइट में काफ़ी ज़्यादा इश्यूज़ होते हैं, खासकर जो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो आपका होता है फ़ी का पोर्टल, ठीक। उसमें काफ़ी इश्यूज़ होते हैं। लास्ट ईयर भी बहुत सारे स्टूडेंट्स को तीन तीन बार उन्होंने फ़ी पे करी थी, लेकिन अकाउंट से तो कट जाता था, लेकिन वहाँ पर उनको आ ही नहीं रहा था कि फ़ी पे हुई है और उनको वो रिफंड भी जो है वो वहाँ पर नहीं मिला था, ठीक। इसलिए आप जल्दबाजी बिल्कुल भी मत कर लो, आज दिन आप वेट कर लो, कल आप अपनी प्रेफरेंसेस को सबमिट कर लेना। और उसके साथ साथ मैं शाम चार पाँच बजे तक वीडियो भी डालूंगा, क्योंकि अभी तो साइट चल रही है लेकिन काफ़ी इशूज़ होते हैं साइट में, इसलिए मैं पाँच बजे के बाद ही वीडियो डाल के आपको समझाऊंगा काउंसलिंग का प्रोसीजर क्या रहने वाला है, कैसे आपको काउंसलिंग करनी है वो मैं आपको शाम को समझा दूंगा। स्टेप बाय स्टेप पूरा डिटेल में वीडियो अपलोड करके आपको सारा कुछ समझा दूंगा। फिलहाल अभी आप लोग अपनी काउंसलिंग को बिल्कुल भी नहीं कर लेना, वेट कर लो, कोई इशू नहीं है। अभी आपको तीस तक डेट है, अभी काउंसलिंग करने में आपको आधा घंटा ज़्यादा से ज़्यादा का टाइम लगेगा, उससे ज़्यादा टाइम आपको वहाँ पे लगता नहीं है। और उसके साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट जो मैंने आपके साथ बात करनी है वो ये है कि जो आप काउंसलिंग में प्रेफरेंसेस रख लोगे उसकी कोई भी लिमिट नहीं है, ठीक। आप जितने कॉलेजेस चाहो रखने आप उतने रख सकते हो, जितने कोर्सेज चाहो रखने आप उतने रख सकते हो। लेकिन उसमें कंडीशन ये है कि जब आपने रजिस्ट्रेशन करी थी उस टाइम जिस जिस कोर्स को आपने टिक रखा था, जैसे बीएससी नर्सिंग या बीएससी पैरामेडिकल है या बीएससी टेक्नोलॉजी है, और जिन जिन कोर्सेज को आपने टिक रखा था वही कोर्सेज आपको जो है वो चॉइस फिलिंग के पोर्टल में भी आ जाएंगे और उन्हीं को आप वहाँ पे ऐड जो है वो कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि अगर आपने नर्सिंग या पैरामेडिकल को टिक नहीं किया है वो आप इस टाइम ऐड नहीं कर सकते हो और चॉइस फिलिंग के पोर्टल में भी जो है वो कॉलेजेस आपको वहाँ पर नहीं आ जाएंगे। और उसके साथ साथ जब आप अपने प्रेफरेंसेस को सबमिट कर फिल कर लोगे उसमें क्या बात को आपको ख्याल रख लेना कि जो कॉलेजेस आप कोर्सेज वहाँ पे ऐड कर रहे हो, कॉलेज और कोर्स जो आप वहाँ पे ऐड कर रहे हो, उसमें आपको ध्यान रख इस बात का रख लेना कि अगर मुझे ये कॉलेज या ये कोर्स मुझे आगे चल के सिलेक्शन लिस्ट में मिला तो इसमें मुझे एडमिशन करना कंपलसरी ही कंपलसरी। ऐसा नहीं कि आपको नर्सिंग में इंटरेस्ट है आप जो है वो पैरामेडिकल या टेक्नोलॉजी कोर्सेज के भी कॉलेज उधर डाल रहे हो, हालांकि आपको उधर जाना है नहीं। अगर आपको जाना जिस कोर्स में है, जिस कोर्स में आपका इंटरेस्ट है वही कोर्स आप सिलेक्ट कर लो और जिस कॉलेज में आप जा सकते हो ठीक उस कॉलेज में ही आप जो है वो एडमिशन करिए। खासकर प्राइवेट कॉलेज की अगर मैं बात करूँ तो प्राइवेट कॉलेज में फ़ी का भी आप एक बार ज़रूर देख लेना। तो फ़ी का मैं जो कल मॉर्निंग में मैंने आपको बोला है कि कल मॉर्निंग में मैं अगर मुझे एक्स्ट्रा टाइम मिला तो कल मॉर्निंग में मैं डेफिनेटली आपको वीडियो डाल के आपको फ़ी का पूरा स्ट्रक्चर सारे गवर्नमेंट प्राइवेट कॉलेज का आपको समझा दूंगा किस कॉलेज में कितनी फ़ी है। तो उसको देखने के बाद ही आप अकॉर्डिंग टू फी स्ट्रक्चर ही अपने कॉलेज रख लेना, क्योंकि क्या है कि कुछ कॉलेज जैसे एस्कॉम्स जम्मू है, उसमें लगभग एक लाख पंद्रह हज़ार आपको फ़र्स्ट ईयर की फ़ी होती है। तो बाकी प्राइवेट कॉलेज में आपको सेवेंटी थाउज़ेंड, एटी थाउज़ेंड होती है। तो इसलिए प्राइवेट कॉलेज में फ़ी का वेरिएशन काफ़ी ज़्यादा होता है। तो आप अपनी फाइनेंशियल कंडीशन के हिसाब से ही प्राइवेट कॉलेज को सिलेक्ट कर लेना। बाकी जिनका मतलब फाइनेंशियली जो स्टेबल हैं, जो फ़ी वगैरह अफोर्ड कर पाते हैं, वो रख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। लेकिन याद रख लेना जो कॉलेजेस और कोर्सेज आप वहाँ पे ऐड करोगे, वो बड़ी कॉन्शियसली वहाँ पे ऐड कर लेना और वही कॉलेजेस और वही कोर्सेज आप ऐड कर लेना, जिसमें आपको जो है वो जाने का इंटरेस्ट हो, जिसमें आपको एडमिशन करने का इंटरेस्ट हो। बाकी कोई टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। सारी इन्फॉर्मेशन सारी अपडेट्स मैं आपको टाइम टू टाइम देता रहूँगा। कुछ दो तीन घंटे बाद मैं जो है वो स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर भी आपको समझा दूँगा काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन वगैरह सारा कुछ मैं समझा दूँगा कैसे करना है, क्या करना है। तब तक वेट करिए, जब मैं वीडियो डालूँगा, उसके बाद अपनी प्रेफरेंसेस को फिलअप कर देना। बाकी मैंने आपको पहले बोला कि आज दिन में नहीं कर लेना, कल से आप लोग जो है अपनी चॉइस फिलिंग का प्रोसेस जो कुछ भी होगा, उसको प्रोसीड करके आपको जो भी कुछ भी करना होगा, वो आप अपना सबमिट कर देना। तो चलिए फ़िलहाल वीडियो को हम यहीं पे खत्म कर लेते हैं। ये था आपका थोड़ा सा काउंसलिंग के बारे में अपडेट जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया। कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन होगा कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।